नमस्कार, मैं हूं Aradhya singh. मैं आपका अपने YouTube channel पर स्वागत करती हूं। आप सब कैसे हैं? आप हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें, जिससे कि हमारे लेटेस्ट वीडियोस आप डेली देख सकें। शनिदेव शनिदेव न्यायाधीश हैं। शनिदेव हमारे कर्मास के अनुसार ही हमें सब कुछ देते हैं। तो सबसे पहले अपने कर्मों को अच्छा रखें। अगर आपको अपनी ज़िंदगी में एक के बाद एक परेशानी का सामना करना पड़ रहा है तो आपसे शनिदेव प्रसन्न नहीं है। आप हर शनिवार शनिदेव की पूजा जरूर करें। शनिदेव को प्रसन्न कैसे करें? तो सबसे पहले शनिवार के दिन शाम के समय में शनिदेव मंदिर जाकर पीपल वृक्ष के सामने तेल के दीपक में थोड़ा सा हनुमान जी का सिंदूर डालकर दीपक को प्रज्वलित करें और शनिदेव भगवान की पूजा करें। दूसरा उपाय, यदि आपके घर में झगड़े या गृह क्लेश रहता है तो हर शनिवार को अपने घर में काले चने की सब्जी जरूर बनाएं, गृह क्लेश खत्म होना शुरू हो जाएगा। तीसरा उपाय, शनिवार के दिन उड़द की दाल की दही बल्ले या काली उड़द की दाल की खिचड़ी बनाकर बांटें, इससे शनिदेव प्रसन्न होंगे। चौथा उपाय, शनिदेव की पूजा के साथ साथ शिव जी और हनुमान जी की पूजा भी जरूर करें। पांचवा उपाय, शनिवार के दिन दान करना अच्छा होता है। यदि हो सके तो किसी मजदूर को दो पानी की बोतल खरीद कर दें, पैसे में बरकत होगी। छठा उपाय, शनिवार के दिन शनिदेव की पूजा करें। इसके साथ ही शनिदेव भगवान का मंत्र ओम स शनैश्चराय नमः का रुद्राक्ष की माला से 108 बार जाप जरूर करें। सातवां उपाय, शनिवार के दिन सुबह के समय में तावे के लोटे में जल लेकर उसमें काले तिल डालें। शिवजी के मंदिर जाएं और इस जल को शिवलिंग पर चढ़ाएं। ऐसा करने से सभी प्रकार की परेशानियां दूर होने लगेंगी। आठवां और आखिरी उपाय, शनिवार के दिन एक कटोरी में सरसों का तेल कर लें और उस तेल में अपना चेहरा देखें। अब यही तेल किसी गरीब को दान में दे दें। इससे भगवान शनि आपसे खुश होंगे और आपका भाग्य बदल जाएगा। मेरे उपाय आपको कैसे लगे COMMENT में ज़रूर बताएं। जय माता दी।